Hello and welcome back to Blade Learner K twelve. So this is Ayush Raj और आज के इस वीडियो के दौरान हम लोग फॉर्म फिलअप करेंगे। जी हाँ, मैं खुद का फॉर्म फिलअप करने वाला हूँ, लेकिन चिंतित मत होइएगा, मैं एग्जामिनेशन नहीं देने वाला हूँ। मुझे याद है कि लास्ट ईयर जब मैंने एक वीडियो बनाया था कि how to fill the CUET form, तो उस समय कमेंट आते थे, सर आपका एडमिट कार्ड आ गया, आ, सर आपने डोमेन कौन कौन सा लिया था, और इवन कि ये भी कमेंट आया था, अच्छा आप ट्वेल्थ का बोर्ड दे रहे हो इस बार, इसलिए CUET का फॉर्म भर रहे हो। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। ट्वेल्थ किए हुए मुझे ज़माना हो गया, आ, करीब नौ साल हो गया, तो फिर से मैं नहीं देने वाला हूँ CUET, और जे एन यू जामिया सब पढ़ चुका हूँ, तो फिर अब क्या ही कहाँ पे एडमिशन लूँ। बस यहाँ पे मैं फॉर्म भरना सिखाऊंगा आपको। यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोज़ अवेलेबल हैं, लेकिन उसमें भी कुछ कुछ चीज़ें रह जाती हैं और बच्चों के कमेंट्स आते रहते हैं कि सर, कॉल भी आते रहते हैं, व्हाट्सएप भी आते रहते हैं कि सर आप बता दो कि किस तरह से किया जाए, और कुछ कुछ डाउट्स जो निकल के आते हैं, जैसे जो category के सर्टिफिकेट है वो किस तरीके से अपलोड करेंगे, कौन कौन से सर्टिफिकेट्स नेसेसरी होंगे, कौन कौन से अपलोड करने हैं, अगर मेरे पास अभी सर्टिफिकेट नहीं है तो मैं क्या करूँ, कौन कौन से डोमेन भरने हैं, कौन कौन से University को फिलअप करना है, सारी चीज़ें इस वीडियो के दौरान क्लियर होंगी। वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी ऑब्वियसली, बट जो चीज़ें हैं वो सारी आपके इस वीडियो के दौरान क्लियर हो जाएंगी, ये मैं वादा कर रहा हूँ। तो आगे बढ़ते हैं और फॉर्म को फिलअप करने का जो प्रोसेस है उसको शुरू करते हैं। कुछ नहीं करना है, सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पे आना है, that is CUET Samarth. आप गूगल पे भी जा सकते हो और लिख सकते हो CUET Samarth, और CUET Samarth जब लिखोगे तो सबसे पहला जो आएगा website, that is the website जहाँ पर आपको ये फॉर्म फिलअप करना है। तो इसका जो वेब एड्रेस है that is C U E T dot Samarth dot A C dot in. हालांकि वेबसाइट का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, तो वहाँ से आप डायरेक्टली जा सकते हो, ठीक है। तो इस वेबसाइट पे जाकर आपको सबसे पहले क्या करना है, रजिस्टर करना है, ठीक, क्योंकि आप पहली बार आए हो तो आपको रजिस्टर करना है। पहले आपको रजिस्टर करना पड़ेगा एक बार, ऐसा नहीं कि सब बार आके आपको रजिस्टर करना पड़ेगा, एक बार आपको यहाँ पर registration करना होगा। उसके बाद जब अगली दफ़ा आप आओगे तो उसमें फिर आप साइन इन करोगे, ठीक। तो रजिस्टर पर क्लिक कर दो और रजिस्टर में हम लोग को ये सारे इन्फॉर्मेशन दिए गए, ठीक है, जिसमें दिया गया कि डाउनलोड इन्फॉर्मेशन बुलेटिन, ये बुलेटिन डाउनलोड करके आपको ये पूरा पढ़ लेना है। क्या ही पढ़ोगे आप, इक्यासी पेज है, मैं आपको सारी चीज़ें बता ही दूंगा। तो आगे बढ़ते हैं हम लोग। इन्फॉर्मेशन बुलेटिन को पढ़ लिया है मैंने और ये सारी चीज़ें लिखी गई है कि आपका जो फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर है वो इतने इतने के बी के होने चाहिए, जिसमें फोटोग्राफ है वो टेन टू टू हंड्रेड के बीच के बीच में होना चाहिए, signature four to thirty K B के बीच में होना चाहिए, और जो category के सर्टिफिकेट है वो फिफ्टी से थ्री हंड्रेड के बीच के बीच में होने चाहिए और वो पी डी एफ फॉर्मेट में होने चाहिए, राइट। तो ये सारी चीज़ें हैं और यहाँ पर कितने पैसे लगने वाले हैं इसके बारे में बात करते हैं। देखो, इस चीज़ को ध्यान से समझो कि यहाँ पर कितने पैसे आपको लगेंगे। अगर आप केवल तीन सब्जेक्ट तक भर रहे हो, ठीक है, अगर आप केवल तीन सब्जेक्ट तक भर रहे हो तो आपको लगेंगे सेवन फिफ्टी रुपीज़। अगर आप जनरल से हो, ओबीसी, एनसीएल या ईडब्ल्यूएस से हो तो सेवन हंड्रेड रुपीज़ लगेंगे। और अगर आप S C, S T, P W B D या थर्ड जनरल के हो तो सिक्स फिफ्टी रुपीज़ लगेंगे। और बाहर के बाहर, भारत के बाहर का सेंटर अगर आप चूज़ कर रहे हो, बहुत सारे देशों में सेंटर, तो three thousand seven hundred fifty rupees आपको पे करने होंगे। और ये लास्ट में होगा, जब फॉर्म फिलअप कर दोगे उसके बाद में आपको पेमेंट करना होगा। अगर आप सात सब्जेक्ट तक लेते हो, मतलब तीन से ऊपर लेते हो, तीन तक आपने लिया तो सात सात सौ पचास रुपये, तीन से ज़्यादा सब्जेक्ट्स अगर आपने चूज़ कर लिए तो आपको पे करने होंगे फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़। तीन से ज़्यादा और सात तक, चार, पाँच, छः या सात, इतने सब्जेक्ट को अगर आप चूज़ कर रहे हो देन आपको फिफ्टीन हंड्रेड रुपी पे करने होंगे जनरल में। और अकॉर्डिंगली यहाँ पर आप देख सकते हो कि ओबीसी और जो ई डब्ल्यू एस है, S C, S T, P W D या फिर जो आउटसाइड वाले हैं उनको कितना पे करना पड़ेगा। अप टू टेन सब्जेक्ट, मतलब सेवन से ज़्यादा अगर आप डोमेन या टोटल मिला के करते हो एट, नाइन या टेन, तो seven seventeen hundred fifty rupees. और E W S and N C L को, O B C N C L को sixty fifty, sixteen fifty rupees and S C, S T, P W D और थर्ड जनरल को fifteen hundred fifty fifty rupees and centre outside India वाले को ग्यारह हज़ार रुपये पे करने। तो ये पूरा फी स्ट्रक्चर है जिसके हिसाब से चीज़ें करेंगे। ज़्यादातर जो बच्चे होंगे वो इस कैटेगरी में लाई करेंगे, बिकॉज डी यू की जहाँ तक बात करूँ तो वो तीन डोमेन और एक लैंग्वेज की बात करते हैं मोस्ट ऑफ द सब्जेक्ट्स में। तो ऐसी स्थिति में आपको इस कैटेगरी में आना पड़ेगा और अकॉर्डिंगली अपने कैटेगरी के हिसाब से आपको फ़ी पेमेंट करना होगा, राइट। तो ये सारी चीज़ें अब इसको हम लोगों ने पढ़ लिया है। अब आगे बढ़ते हैं, क्लिक here to proceed, ठीक है। अब क्लिक here to proceed यहाँ पर क्यों नहीं हो रहा है, क्योंकि आपको यहाँ पर डिक्लेरेशन पे टिक करना है। जब आप यहाँ पर क्लिक कर देते हो तो आपका ये पोर्टल ओपन होता है और इस पोर्टल में सबसे पहले आपको अपना नाम लिखना है, कैंडिडेट्स नेम। याद रहे कि घर में आपको चिंटू मिंटू पिंटू जिस भी नाम से बुलाया जाता हो वो सब नहीं लिखना है। यहाँ पे आपको वही नाम लिखना है जो कि आपके टेंथ के सर्टिफिकेट में मेंशन हो, ठीक है। तो टेंथ के सर्टिफिकेट या रिजल्ट में आप देखोगे तो आपका नाम मेंशन होगा, वही आपको यहाँ पर लिखना है। फिर से मैं यहाँ पर अपना नाम लिख देता हूँ, आयुष राज, ठीक है। और उसके बाद फादर नेम भी और मदर नेम दोनों लिखना है और दोनों भी आपके सर्टिफिकेट में मेंशन होने चाहिए, ठीक है। टेंथ का जो मार्कशीट होगा, सर्टिफिकेट होगा, उसमें ये चीज़ें मेंशन होगी। और आपको डॉक्टर, मिस्टर या कोई भी इनिशियल लगाने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्ट नाम लिख सकते हो। और फुल नेम लिखना है आपको जो भी आपके मार्कशीट में मेंशन हो। मैं यहाँ पे शॉर्ट फॉर्म लिख रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद आपको मदर्स नेम लिखना है, वो भी मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ, आपको पूरा लिखना है, ठीक है। गार्जियन नेम अगर आप देना चाहते हो दे सकते हो, नहीं देना चाहते हो नहीं दे सकते हो। डेट ऑफ बर्थ की बात करूँ तो मैं लिख देता हूँ फिफ्थ ऑक्ट के बाद ईयर मैं नहीं बताऊँगा, ईयर मैं लिख देता हूँ टू थाउजेंड एंड एट, ठीक है।
जेंडर की बात करूँ, gender male, nationality Indian, identity type. अब यहाँ पर देखो एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि यहाँ पर आपको कुछ इंपॉर्टेंट Document के बारे में पूछा जा रहा है। अगर आपके पास पैन कार्ड है, स्कूल आइडेंटिटी कार्ड है, पासपोर्ट है, वोटर आईडी है, राशन कार्ड विद फोटोग्राफ है, बैंक पासबुक विद फोटोग्राफ है, ड्राइविंग लाइसेंस है, इनमें से कोई भी एक चीज़ है तो उसको आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हो और उसके बाद उसका नंबर यहाँ पर फिल कर दो। अगर आपके पास पैन कार्ड है, यहाँ पर पैन कार्ड सेलेक्ट करोगे, पैन कार्ड का नंबर यहाँ पर डाल दोगे। नहीं है, स्कूल आईडी कार्ड तो होगा, वो डाल सकते हो और उसके बाद उसका नंबर डाल सकते हो। मोस्ट केसेस में क्या होता है कि बच्चों के पास आधार कार्ड होता है, ठीक है, तो आप उसको भी चूज कर सकते हो। यहाँ पर आधार कार्ड दिख नहीं रहा है, लेकिन लास्ट वाला जब आप देखोगे other valid government identity with photograph, उसमें आधार कार्ड आपका आ जाता है, तो आप उसको भी क्लिक करके अपना आधार नंबर यहाँ पर फिल कर देना। लेट से मैं कुछ रैंडमली आधार नंबर अपना फिल कर दे रहा हूँ, ठीक है, six five eight seven nine four, ठीक है, ये मैंने आधार नंबर अपना फिल कर दिया यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पर आपको एड्रेस फिल करना है। एड्रेस में सबसे पहले पूछा जा रहा है प्रीमाइसेस, हाउस नंबर या नेम। तो हाउस नंबर आपका कुछ होगा या हाउस का नाम होगा, तो लेट से मैं यहाँ पर लिख देता हूँ E five double one. सब लोकेलिटी आपको फिल करना है, कर सकते हो, नहीं करना है नहीं कर सकते हो। लोकेलिटी करना है, लेट से मैं यहाँ पर लिख देता हूँ दरभंगा। कंट्री की बात करूँ, कंट्री अगेन मैं इंडिया से बिलोंग करता हूँ तो इंडिया क्लिक करूँगा। स्टेट मैं बिहार से बिलोंग करता हूँ, बिहार। डिस्ट्रिक्ट मेरा दरभंगा है, दरभंगा में क्लिक करूँगा। पिन कोड मेरा eight four six double zero four है। अब बात है आपको ईमेल एड्रेस की। देखो यहाँ पर आपको बड़े ध्यान से बढ़ना है क्योंकि ईमेल एड्रेस और फ़ोन नंबर बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, क्योंकि आगे के जितने भी कम्युनिकेशन होंगे, जितने भी इंपॉर्टेंट डिटेल्स होंगे, सारे आपको आपके ईमेल पर भेजे जाएंगे और आपके मोबाइल नंबर पर भेजे जाएंगे। तो मेक श्योर कि आप करेक्ट ईमेल आईडी और करेक्ट मोबाइल नंबर दो। अगर आपके पास नहीं ईमेल आईडी आप क्रिएट कर सकते हो और फ़ोन नंबर जो हो वो आपके पास रहना चाहिए till the application process got completed. तो वो चीज़ आप बड़े ध्यान समझना कि आप ऐसा मोबाइल नंबर, ऐसा ईमेल आईडी को यूज़ करना जो कि आप कंटिन्यू करोगे लंबे समय तक। ईमेल एड्रेस मैं यहाँ पर फिल कर देता हूँ, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ अपना ईमेल आईडी, ठीक है। उसके बाद पूछा जा रहा है कंफर्म ईमेल एड्रेस, तो यहाँ पर मैं कंफर्म कर दूंगा, यही चीज़ दोबारा लिखूंगा मैं यहाँ पर, जो अपने ऊपर लिखा है उसी को आपको दोबारा लिखना है, ठीक है। उसके मोबाइल नंबर पूछा जा रहा है, मोबाइल नंबर अपना दोगे और इसमें कोई कंट्री कोड लगाने की ज़रूरत नहीं, जीरो लगाने की ज़रूरत नहीं, दस नंबर का आप मोबाइल नंबर लिख दो, ये लिख दिया मैंने। फिर कंफर्म मोबाइल नंबर, वही चीज़ दोबारा रिपीट करनी। ऑल्टरनेटिव, जो ऑल्टरनेट नंबर अगर कोई है आपका, आपके पापा का, आपका मदर का या आपके भाई का, तो वो सब आप यहाँ पर डाल सकते हो। अल्टरनेट कॉन्टैक्ट नंबर अगर आपको नहीं डालना है कोई दिक्कत नहीं, आप इसको ब्लैंक भी छोड़ सकते हो। उसके बाद परमानेंट एड्रेस, अगर दोनों एड्रेस आपका सेम है, मतलब यही एड्रेस आपका परमानेंट एड्रेस है, तो आप यहाँ पर क्लिक कर दो और ये बॉक्सेस भी फिल हो जाएंगे अकॉर्डिंगली। अगर आपके डिफरेंट है तो आप डिफरेंट यहाँ पर फिल कर सकते हो, क्योंकि आपका जो सेंटर होगा ना वो इन्हीं सब के हिसाब से वो चीज़ें होंगी।
जो भी आप प्रेजेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस में डाल रहे हो उसी हिसाब से आप सेंटर आप चूज़ कर पाओगे। जैसे मैंने अभी यहाँ पे बिहार क्लिक किया ना, तो ये बिहार के ही लोकेशन में जो भी सेंटर होंगे उसके ऑप्शन मुझे देखने को मिलेंगे। ये नहीं होगा कि मुझे चूज़ करने के लिए मिलेगा कि अंडमान निकोबार में कौन सा सेंटर दूँ। तो उस हिसाब से आपको चीज़ें करनी है और अपना एड्रेस को सही से आप फिल करोगे, क्योंकि आपके डॉक्यूमेंट में होना चाहिए और एडमिशन के टाइम पर ये सारी चीज़ें ज़रूरी बनेगी। तो प्रेजेंट एड्रेस अगर आपका सेम है, परमानेंट एड्रेस है, तो आप यहाँ पर क्लिक करो, अदरवाइज़ यहाँ पर एडिट करके आप डाल सकते हो अपना परमानेंट एड्रेस। उसके बाद Password की बात है, देखो Password बहुत ध्यान से समझना और कहीं पे हो तो नोट करके रख लेना, क्योंकि Password ही ज़रूरी होगा बाद में आपको लॉगिन करने के लिए। Password 8 से 13 कैरेक्टर का होना चाहिए, एक स्पेशल कैरेक्टर होना चाहिए, मतलब उसमें एट द रेट, हैश, ये सारी चीज़ें कुछ होनी चाहिए। एक अपर केस होना चाहिए, मतलब एक कैपिटल में होना चाहिए, एक स्मॉल में होना चाहिए और एक नंबर होना चाहिए, ठीक है। तो मैं एक Password बना लेता हूँ, ठीक है, और उसमें क्या होना चाहिए, कैपिटल होना चाहिए, एक स्मॉल होना चाहिए एटलीस्ट, और उसके बाद एक नंबर होना चाहिए, फिर स्पेशल कैरेक्टर होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद कंफर्म Password में भी वही वही चीज़ लिखूंगा। उसके बाद एक सिक्योरिटी क्वेश्चन है। सिक्योरिटी क्वेश्चन इसलिए ज़रूरी होता है ताकि अगर आप कभी Password भूल जाते हो तो आप उस सिक्योरिटी क्वेश्चन से आप Password को रीसेट कर पाओगे। फेवरेट बुक पूछा जा रहा है और फेवरेट बुक मैं अपना लिख देता हूँ पॉलिटिकल साइंस, ठीक है। यहाँ पर मैंने सिक्योरिटी आंसर अपना लिख दिया है, ठीक है। सिक्योरिटी पिन पूछा जा रहा है, पिन आपको यही चीज़ जो यहाँ पर दिख रही है उसको आपको यहाँ पर लिख देना है। अगर आपको ये चीज़ नहीं समझ में आ रहा है, 685258 नहीं समझ में आ रहा है, आप दोबारा उस पर क्लिक करोगे ये चेंज हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। जो भी आपको समझ में आया आप यहाँ पर फिल करोगे। 624285 ये मैंने फिल कर दिया है। सबमिट पर क्लिक करूँगा, ये Registration मेरा अब यहाँ पर एक प्रीव्यू दे देगा। अब यहाँ पर मुझे वेरीफाई करना है कि ये सारी चीज़ें मैंने जो भरी हैं वो सही भरी है या नहीं। कैंडिडेट नेम सही है, फादर नेम, मदर नेम, जो डेट ऑफ बर्थ है, जेंडर है, ये सारी चीज़ें अगर मेरी सही है तो मैं यहाँ पर नीचे आऊँगा और उसके बाद इन सब बॉक्सेस को क्लिक कर दूंगा। देखो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, particulars checklist to be verified, मतलब आपको ऊपर जो आपने इन्फॉर्मेशन दिया है क्या वो सही है या नहीं। मेरा नाम सही था, हाँ बिल्कुल मेरा नाम सही था, ठीक है। तो मैं क्लिक कर दूंगा कि my name is correct, date of birth correct है, फादर नेम करेक्ट है, email address, present address, permanent address, mobile number and mother name, सारी चीज़ें सही हैं या नहीं। इसको आप बहुत ध्यान से एक बार वेरीफाई कर लेना कि जो भी आपने यहाँ पर लिखा है वो सही है या नहीं। उसके बाद यहाँ पर एक टिक बॉक्स है जिसको आप क्लिक करोगे एंड उसके बाद सबमिट पर क्लिक करोगे। अगर आपको लगता है कि ऊपर में आपने कुछ भरने में गलती कर दी है तो कोई दिक्कत नहीं, आप यहाँ पर एडिट Registration डिटेल पर क्लिक करके उसको आप सही कर सकते हो, ठीक है। लेट से मैं क्लिक कर देता हूँ यहाँ पर, यहाँ पर आप एडिट कर लोगे और उसके बाद वापस से वही चीज़ कि आपको सिक्योरिटी पिन डालना पड़ेगा 341573 और उसके बाद आप सबमिट करोगे।
एंड यहाँ पर वो चीज़ें वापस से प्रीव्यू खुल जाएगा। उसके बाद आप उसको टिक करोगे, ये सारी चीज़ें मैं जो मैंने भरी है वो सही है या नहीं। उसके बाद ये एक बॉक्स क्लिक करना है and submit and send OTP। ठीक है, यहाँ पर पूछ रहा है कि क्या आपने सारा वेरीफाई कर लिया है, तो मैंने कहूँगा यस, ओके। अब यहाँ पर verification कोड भेजा गया होगा। यहाँ पर देखो मेरे मोबाइल नंबर पर verification कोड भेजा हो गया। अब हम लोग वेट कर लेते हैं कि कोई ओटीपी आएगा मेरे फ़ोन पे, देखते हैं कितनी देर में ये आता है।
One eternity later.
हाँ, ओटीपी आ चुका है। मैं यहाँ पर ओटीपी को फिल कर दूंगा। उसके बाद सिक्योरिटी पिन आपको देना है। यहाँ पर सिक्योरिटी पिन अगेन जो भी यहाँ पर दिख रहा है उसी चीज़ को यहाँ पर लिख देना है। उसके बाद सबमिट पर क्लिक करना है एंड हमारा Registration अब हो गया। अब यहाँ पर कंटिन्यू करना है Application Form पे। यहाँ पर कंटिन्यू करोगे तो अब आप Application Form को भर सकते हो। ये सारी चीज़ें जो आपने दी थी यहाँ पर लिखा हुआ मिलेगा। अब देखो यहाँ पर category सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पर कहाँ सेलेक्ट करना है, category. आप इसमें अपने category को सेलेक्ट कर सकते हो, जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी, ईडब्ल्यूएस, जो भी जिस भी category से बिलोंग करते हो आप उसको यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हो। लेट्स से मैं बिलोंग करता हूँ ईडब्ल्यूएस। ईडब्ल्यूएस में यहाँ पर इसलिए फिल कर रहा हूँ क्योंकि इसके अकॉर्डिंगली हमें पता चलेगा कि कौन से डॉक्यूमेंट्स हमें अपलोड करने हैं, क्योंकि ईडब्ल्यूएस का Document आपको अपलोड करना है तो उसका ऑप्शन यहाँ पे वैलिड हो जाएगा आगे। तो अगर आप जनरल से बिलोंग करते हो आप जनरल क्लिक कर सकते हो, ओबीसी से बिलोंग करते हो ओबीसी कर सकते हो, एससी से बिलोंग करते हो एससी या एसटी, और अगर आप ईडब्ल्यूएस से बिलोंग करते हो तो ईडब्ल्यूएस पे आप क्लिक कर सकते हो। अब यहाँ पर बात आती है कि आपको जो सर्टिफिकेट है उसकी ज़रूरत पड़ेगी। देखो एक चीज़ समझो कि ओबीसी, एनसीएल जो होते हैं नॉन क्रीमी लेयर और ईडब्ल्यूएस, इनके जो सर्टिफिकेट्स होते हैं इनकी वैलिडिटी लिमिटेड होती है। क्यों लिमिटेड होते हैं? क्योंकि इनका जो रिजर्वेशन होता है वो इनकम के बेसिस पे मिलता है। ठीक है, तो उसकी वैलिडिटी होती है, मतलब अगर ईडब्ल्यूएस की बात करूँ तो अगले फाइनेंशियल ईयर तक होता है, ओबीसी एक साल के लिए होता है, तो इनकी वैलिडिटी लिमिटेड होती है। तो इसलिए CUET में ये कहा गया है कि आपके पास जो सर्टिफिकेट हो वो अप्रैल 2022 से के बाद का बना होना चाहिए। ठीक है, एनसीएल, ओबीसी, एनसीएल या ईडब्ल्यूएस का, तो आपका सर्टिफिकेट अप्रैल 2022 के बाद का बना होना चाहिए। अब सर मेरे पास तो ये सर्टिफिकेट अभी नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, आप इसको बनवाने के प्रोसेस में चले जाओ, आप इसको बनवा लेना। और तब तक के लिए आप क्या कर सकते हो, आप डिक्लेरेशन फॉर्म को जमा कर सकते हो। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये देखो एनेक्सचर, नीचे आओगे आप तो एक एनेक्सचर है 40 पेज नंबर के आसपास, ये देखो।
ये है फॉर्मेट। ईडब्ल्यूएस का रिजर्वेशन अगर आपको लेना है तो इस फॉर्मेट में आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर आपका एक पिक्चर होना चाहिए, यहाँ पर वो सारी चीज़ें इसी फॉर्मेट में लिखी होनी चाहिए। और ओबीसी का सर्टिफिकेट कैसा होना चाहिए, ये इस फॉर्मेट में होना चाहिए ओबीसी का सर्टिफिकेट। और हाँ, ओबीसी आप सेंट्रल लिस्ट में होने चाहिए, ऐसा नहीं कि किसी स्टेट में आप ओबीसी में आते हो केवल उससे काम चल जाएगा, नहीं, क्योंकि ये सेंट्रल लेवल का एग्जामिनेशन है तो आपका जो कास्ट है, आप जिस भी कास्ट से बिलोंग करते हो वो सेंट्रल लिस्ट में आना चाहिए। ओबीसी के सेंट्रल लिस्ट से को कैसे पता करेंगे, तो आप कुछ नहीं करना, आप गूगल पे सर्च कर लो ओबीसी सेंट्रल लिस्ट, ठीक है। तो अगर मैं सर्च कर देता हूँ तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा सेंट्रल लिस्ट ऑफ ओबीसी। तो यहाँ पर आप देख लेना, जैसे बिहार की बात करूँ तो बिहार में इतने कास्ट को ना, इतने कास्ट सेंट्रल लिस्ट में आते हैं, ठीक है। तो इनको भारत सरकार के जो भी जैसे CUET का एग्जामिनेशन है तो उसमें इनको रिजर्वेशन का फ़ायदा मिलेगा, तो ये चीज़ ज़रूर कर लेना, ठीक है। अब बात आती है कि अगर आपके पास ओबीसी का सर्टिफिकेट नहीं है तो क्या करोगे, तो कुछ नहीं करना है, आप डिक्लेरेशन को भी जमा कर सकते हो। ये देखो ओबीसी का सर्टिफिकेट नहीं है ना, तो उसके लिए ये डिक्लेरेशन है कि नेम ऑफ द कैंडिडेट आप लिख देना, एड्रेस लिख देना, एप्लीकेशन नंबर लिख देना जो कि अभी आया था हमारे पास, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, और उसमें आपको क्या लिखना है, ये चीज़ें क्या लिखी हुई है। इसमें ये लिखा गया है कि अभी मेरे पास सर्टिफिकेट नहीं है सर, आप मुझे एग्जाम देने की अनुमति दे दो, लेकिन जब एडमिशन का टाइम आएगा तो मैं सर्टिफिकेट जमा कर दूंगा, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पर लिखा गया। वैसे ही ईडब्ल्यूएस के लिए आपका सर्टिफिकेट तो ऐसा होना चाहिए, लेकिन सर्टिफिकेट नहीं है तो क्या करोगे, अभी के लिए आप डिक्लेरेशन भर के जमा कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगी, एग्जामिनेशन दे सकते हो। लेकिन जब एडमिशन का टाइम आएगा तो आपके पास ओरिजिनल सर्टिफिकेट होना चाहिए, तो ये चीज़ ध्यान रखोगे। और जैसा मैंने बताया कि ओबीसी और ईडब्ल्यूएस इनके ही सर्टिफिकेट की वैलिडिटी लिमिटेड होती है। एससी और एसटी इनका सर्टिफिकेट जो होता है वो अनलिमिटेड वैलिडिटी का होता है, ठीक है। तो आपके पास कोई भी एक, क्योंकि इसमें कोई इनकम का हो, है नहीं प्रोविज़न, ये तो एससी से आप बिलोंग करते हो, एसटी से बिलोंग करते हो तो आपको हमेशा मिलेगा। तो इस कारण से आपके पास कोई भी सर्टिफिकेट हो आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखो। लेट से मैंने यहाँ पर ईडब्ल्यूएस सेलेक्ट कर लिया। पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हो मतलब आप फिजिकली डिसेबल्ड हो, तो अगर आप हो तो यस क्लिक करोगे, अदरवाइज नो क्लिक करोगे। अगर आप यस क्लिक करते हो ना तो फिर आपको बताना पड़ेगा कि आप डिसेबिलिटी कितनी है, आप चालीस परसेंट से ज़्यादा डिसेबल हो या नहीं, फिर आपको उसके अकॉर्डिंगली आपको डॉक्यूमेंट भी अपलोड करने पड़ेंगे। तो मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर देता हूँ नो। फादर का क्वालिफिकेशन है ये भी पूछा जा रहा है, इसमें आप भर सकते हो अपने हिसाब से कि आपके पिताजी कहाँ तक पढ़े हुए, लेट्स से ग्रेजुएट है। फादर का ऑक्यूपेशन पूछा जा रहा है, अगर आप बताना चाहते हो बता देना, अदरवाइज नॉट एप्लीकेबल है। जो भी आपके पिताजी करते हैं उसको आप लिख दोगे।
लेट से मैं यहाँ पर अदर्स पर क्लिक कर देता हूँ। मदर के क्वालिफिकेशन के बारे में पूछा जा रहा है, अगेन आप लिख सकते हो। मदर के ऑक्यूपेशन के बारे में पूछा जा रहा है, अगर आपकी मदर हाउस वाइफ है तो आप अदर्स क्लिक करो, अदरवाइज़ किसी भी सेक्टर से बिलोंग करती है आप वहाँ पर चूज़ कर सकते हो। गार्जियन का नेम देना चाहते हो दे सकते हो, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है। फैमिली इनकम आपको देना है कि साल में आपकी फैमिली की इनकम कितनी है, ठीक है। तो लेट से मैं एक लाख से दो लाख के बीच में डाल दे रहा हूँ। आर यू ट्विन, मतलब आप क्या जुड़वा हो, तो अगर आप हो तो ठीक है, यस कर सकते हो। और आपको फिर बताना पड़ेगा कि आपके भाई या बहन का क्लास टेंथ में क्या नाम था, उनका रोल नंबर क्या था, ये सारी चीज़ें। अगर आप जुड़वा नहीं हो तो फिर आप नो पे क्लिक करोगे। डोमिसाइल स्टेट मतलब आप कहाँ पे रह रहे हो, तो मैं आप बिहार में रह रहा हूँ। डायबिटिक हो, नो। प्लेस ऑफ रेसिडेंस बता दो, अर्बन या रूरल, कोई ऐसा बहुत ज़रूरी नहीं, इसे कोई फ़र्क वगैरह नहीं पड़ने वाला, बट आप बता देना कि आप कहाँ रहते थे, शहरी क्षेत्र में रहते थे कि गाँव में रहते थे। अगर आप शहरी में रहते हो तो अर्बन पर क्लिक करोगे। मोड ऑफ प्रिपरेशन, कैसे आप प्रिपरेशन करा था, तो मैंने तो आ, जो self individual tuition online coaching ली थी मैंने, और किस प्लेटफॉर्म से ली था तो Blade Learner के ट्वेल्व से लिया था। Medium of study in qualification examination, मतलब कि आ, किस मीडियम में आपने क्लास ट्वेल्थ पढ़ा है, ठीक है, या एग्जामिनेशन देने वाले, तो आप कोई भी लैंग्वेज यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हो। मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ लेट्स से इंग्लिश, मैंने इंग्लिश में पढ़ाई करी थी। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है आपके एग्जामिनेशन पे, ठीक है। वहाँ पर ऐसा नहीं होगा कि आपने इंग्लिश चूज़ करा तो इंग्लिश में क्वेश्चन आएगा, इस चीज़ पर डिपेंड करता है, नहीं ऐसा कुछ नहीं, कोई भी आप दे सकते हो, बस वो डेटा कलेक्ट करते हैं कि किस तरीके से बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं इस चीज़। Present address and permanent address दोनों तो सेम है ही। उसके बाद do you belong to B P L, B P L category से अगर आप बिलोंग करते हो you can choose yes, otherwise no. अगर आप येस चूज़ करते हो तो फिर आपको आगे डॉक्यूमेंट अपलोड करना पड़ेगा, अगर आप नहीं कर तो फिर कोई दिक्कत नहीं, आप नो। कश्मीरी माइग्रेंट हो, येस और नो, आप अपने हिसाब से सेलेक्ट करो। Ward of defence personnel ex serviceman, आपके पिताजी अगर आप डिफेंस पर्सनल में थे तो आप यहाँ पे येस और नो क्लिक कर सकते हो। नो। एनसीसी कोटा का क्लेम आपको लेना है, अगर आप एबीसी कोई सर्टिफिकेट है तो आप यहाँ पर सेलेक्ट करके येस कर सकते हो। उसके अकॉर्डिंगली फिर आपको डॉक्यूमेंट भी जमा करने होंगे। No. Sports quota no. University employee मतलब आपके जो पिताजी या माताजी हैं किसी University के एम्प्लॉय हैं तो नो पे क्लिक करना है। अगर आप येस करोगे तो फिर आपको जानकारी देनी होगी कि किस University में एंड ऑल, तो नो एंड उसके बाद हम लोग सेव करेंगे, ठीक है। <clears throat> यहाँ पर फिर से बताया जाएगा कि आपने जो भी पढ़ा है एक बार आप पढ़ लो, एक इस चीज़ पर रिव्यू कर लो, सारी चीज़ों को पढ़ लेता हूँ, रिव्यू कर लेता हूँ। अगर आपको कोई लगता है कि किसी चीज़ में गलती हो गई है, आप उसको अपडेट करना चाहते हो तो यहाँ पर आप क्लिक कर सकते हो अपडेट पर्सनल फॉर्म पे, राइट। उसके बाद हम लोग चलेंगे प्रोसीड टू नेक्स्ट सेक्शन पे। अब ये देखो, अब यहाँ पर आपको Educational Details देना है। रिजल्ट स्टेटस, अगर आप इस साल ट्वेल्थ दे रहे हो तो अच्छा देखो, यहाँ पे देखो Educational Details की बात आई तो यहाँ पर बात है क्लास टेंथ की। तो क्लास टेंथ में आप देखो यहाँ पर पास ऑब्वियसली पास ही हो गए। पास आपको लिखना है किस साल आपने पास किया था, तो लेट से मैंने 2019 में पास किया था, ठीक है। उसके बाद क्वालिफिकेशन एग्जामिनेशन टेंथ और twelfth, place of schooling urban area, मतलब स्कूल आपका कहाँ था इसके बारे में आपको जानकारी देनी, अर्बन में था मेरा। टाइप ऑफ स्कूल कैसा स्कूल था, तो अगर आपका स्कूल था सीबीएसई स्कूल तो आप उसको लिख सकते हो, या गवर्नमेंट स्कूल था, केंद्रीय विद्यालय था, जवाहर नवोदय विद्यालय था, या ओडीएल था, जिस भी तरीके से आपने पढ़ाई करी है उसको यहाँ पर आपको चूज़ कर लेना है। जैसे मैंने सीबीएसई से पढ़ाई करी है, सीबीएसई मैं यहाँ पर कर लेता हूँ। क्वालिफिकेशन एग्जामिनेशन मतलब किस देश में आपने पढ़ाई करी है, मतलब टेंथ का पढ़ाई कहाँ से करी है, तो इंडिया से। किस स्टेट से, तो मैंने बिहार से करा है। किस डिस्ट्रिक्ट से किया है, तो मैंने दरभंगा से किया हुआ है, दरभंगा में सेलेक्ट करूँगा। बोर्ड कौन सा था, तो सीबीएसई था, तो मैं यहाँ पर सेलेक्ट करूँगा central board of secondary education. School का नाम क्या था, तो स्कूल का नाम यहाँ पर लिख देता हूँ जीबीपी, कुछ ऐसा ही। और उसका एड्रेस भी लिखना है, तो मैं एड्रेस में कुछ भी ऐसा लिख देता हूँ, कुछ भी, ठीक है। और पिन कोड आपको लिखना है, पिन कोड बहुत ध्यान से लिखिएगा। रोल नंबर लिखना है, टेंथ का रोल नंबर सही से लिखिएगा, मैं तो यहाँ पर कुछ भी भर दे रहा हूँ, मुझे याद है वैसे। रिजल्ट मोड, परसेंटेज मिला था कि ग्रेड मिला था, वैसे हम लोग के समय में तो ग्रेड मिला करते थे, बट परसेंटेज यहाँ पर लिख देते हैं क्योंकि आप लोग को परसेंटेज मिला होगा। मैक्सिमम मार्क कितना था, 500 नंबर का एग्जाम था, मुझे कितने आए थे, 500 में 500 आए थे, मैंने टॉप किया था ऑल इंडिया, ठीक है, 100%। उसके बाद क्लास ट्वेल्थ की बात है, क्लास ट्वेल्थ में आप अपियरिंग हो कि पास हो। देखो इस साल जो भी बोर्ड दे रहे हो वो सब अपियरिंग लिखेंगे, और जो पहले अगर आप पास कर चुके हो पिछले कुछ सालों में, 2022 में, 21 में, 19 में, किसी में भी, तो आप यहाँ पर पास लिखोगे, ठीक है। तो अपियरिंग में यहाँ पे लिख देता हूँ। पासिंग ईयर क्या है, 2023, हाँ इस साल मैं पास करूँगा। Qualification examination twelfth, place of schooling urban area में, स्कूल कौन सा था, तो मैं गवर्नमेंट स्कूल से पढ़ाई कर रहा हूँ, मैं इंडिया में था मैं। और किस स्टेट में, तो अगेन मैं बिहार से पढ़ाई कर रहा हूँ। क्वालिफिकेशन डिस्ट्रिक्ट दरभंगा से मैंने पढ़ाई करी है। बोर्ड गवर्नमेंट स्कूल था तो बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड है मेरा, ये बी बी एस ई बी से मैंने पढ़ाई करी है, बिहार बोर्ड से। स्कूल का नाम वही चीज़, हाँ ठीक है, ऐसा कुछ मैंने दे दिया है उसके एड्रेस के साथ। पिन कोड देना है, पिन कोड मैंने दे दिया। रोल नंबर अगेन मैंने यहाँ पर रोल नंबर दे दिया है, ठीक है। सेव कर लेंगे हम लोग आगे। यहाँ पर आप देखेंगे कि अगर ये सारी जानकारी जो मैंने दी है सही है, अगर आप कुछ एडिट करना चाहते हो अगेन आप अपडेट Educational Form पे क्लिक करके आप उसको अपडेट कर सकते हो। नहीं सब ठीक है तो आप प्रोसीड करोगे नेक्स्ट सेक्शन की ओर। अब यहाँ पर आपको एग्जामिनेशन सेंटर पूछा जा रहा है कि आप किस जगह पे अपना एग्जामिनेशन देना चाहते हो, ठीक है। आपसे दो प्रेफरेंस पूछे जाते हैं। यहाँ पर बिहार, झारखंड, उड़ीसा का मेरे पास ऑप्शन आएगा क्योंकि मैंने अपना परमानेंट एंड प्रेजेंट एड्रेस दोनों बिहार ही दिया था, तो मैं बिहार में ही सेलेक्ट करूँगा, सिटी सेलेक्ट करूँगा। मैं दरभंगा में देना चाहता हूँ दरभंगा दे सकता हूँ, नहीं तो अपने आसपास जो भी आप देना चाहो उस हिसाब से आप क्लिक कर सकते हो। सिटी प्रेफरेंस अगेन मैं बिहार में ही, आ, मैं बगल के किसी डिस्ट्रिक्ट में जाना चाहूँगा, या फिर मैं पटना दे देता हूँ। पटना कहाँ पे अवेलेबल है, ये रहा पटना, ठीक है। तो मेरा पहला प्रेफरेंस है दरभंगा और दूसरा प्रेफरेंस है पटना, ठीक है। इस हिसाब से आपको सेंटर अलॉट होंगे, बट ऐसी गारंटी नहीं होती, लेकिन ज़्यादातर चांसेस होते हैं, नाइन्टी परसेंट चांस होता है कि आपको इन्हीं जगह पे एग्जामिनेशन सेंटर दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद हम लोग सेव कर देंगे इसको। उसके बाद अगेन हमसे पूछा जा रहा है कि सही दिया है आपने, अगर आप इसको अपडेट करना चाहते हैं अपडेट कर सकते हैं, या फिर आप नेक्स्ट सेक्शन पे जा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आप देखो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपको University और प्रोग्राम को सिलेक्ट करना है। आपको University सेलेक्ट करना है सबसे पहले। University इसको बड़े ध्यान से आप करोगे, ठीक है, बहुत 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 ध्यान से आपको इसकी इस चीज़ को भरना है, ठीक है, क्योंकि इसके अकॉर्डिंगली ही आप फिर एडमिशन ले पाओगे दूसरे University में। अगर यहाँ पर आप University को अप्लाई नहीं करते, लेट से मैं यहाँ पर एडमिशन मुझे लेना है जेएनयू में, ठीक है, लेकिन मैं यहाँ पर जेएनयू को सिलेक्ट ही नहीं करता हूँ, तो फिर आपका जेएनयू में एडमिशन नहीं होगा। इसलिए ज़रूरी है कि आप यहाँ पर सारे University और सारे कोर्सेज को ऐड कर लो प्रॉपरली। समय लो, आधे घंटे लो, एक घंटे लो, एक दिन लो, दो दिन लो, जितना टाइम लेना है, लेकिन यहाँ पे सारे University एंड सारे कोर्सेज जिसमें आप एडमिशन चाहते हो उनको सही से अपडेट करो, बहुत ज़्यादा ज़रूरी, क्योंकि यहाँ छूट जाएगा फिर आप वहाँ पे एडमिशन नहीं ले पाओगे। तो मैं सबसे पहले लेट से डालता हूँ दिल्ली University. कहाँ है दिल्ली University? आ जाओ भाई, University ऑफ दिल्ली के नाम से होगा, ये देखो University ऑफ दिल्ली। कौन सा प्रोग्राम मुझे चाहिए? सबसे पहले मुझे चाहिए बीए पॉलिटिकल साइंस, तो मैं यहाँ पर ऐड करूँगा, ये देखो आ गया बीए ऑनर्स पॉलिटिकल साइंस। अब देखो कौन सा सब्जेक्ट की ज़रूरत पड़ेगी, तो any one from section A मतलब सेक्शन वन जो लैंग्वेज वाला है, और एनी थ्री फ्रॉम सेक्शन टू मतलब जिसमें डोमेन सब्जेक्ट होंगे। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करूँ, अगर आप क्लिक करना चाहते हो क्लिक करोगे तो यहाँ पर एलिजिबिलिटी खुल जाएगा बीए ऑनर्स पॉलिटिकल साइंस का। तो यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिया हुआ है कि आ, मतलब कौन से डोमेन की आपको ज़रूरत पड़ेगी, तो एक लिस्ट ए से आपको एक लैंग्वेज या फिर बी वन से दो सब्जेक्ट या फिर बी वन या बी टू से एक सब्जेक्ट, मतलब तीन डोमेन आपको लेने हैं और एक लैंग्वेज आपको लेना है। इसी तरीके से आप University ऑफ दिल्ली से फिर आप दूसरे कोर्सेज को ऐड करोगे, लेट से इसके बाद मैं सोशल वर्क करना चाहता हूँ, वो भी ऐड हो गया। और देखो ऐसा कुछ नहीं है कि पहले करोगे या बाद में करोगे तो इससे कुछ डिफरेंस क्रिएट हो जाएगा, इस चीज़ को ध्यान से समझो। पहले करने से बाद से करने से कोई डिफरेंस क्रिएट नहीं होता, यहाँ पर बस आपको लिस्ट देना है। और ऐसा भी नहीं है कि पहले आप दिल्ली दिल्ली University को दे रहे हो तो पहले आपको दिल्ली University में एडमिशन मिलेगा, ऐसा भी नहीं है। अगर आप जेएनयू को भी देते हो पहले, बाद में दिल्ली को देते हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता इन सब चीज़ों से। और तीसरी चीज़, तीसरा मिथ कि बहुत सारे बच्चों को ये कन्फ्यूज़न रहता है कि सर ज़्यादा से ज़्यादा कोर्सेज को अगर मैं ऐड करता हूँ तो फिर मेरे जो फ़ी Payment होगा वो बढ़ जाएगा। नहीं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप यहाँ पर हज़ारों कोर्सेज को ऐड कर दो, जितने भी University है, सौ University के सारे कोर्सेज में अप्लाई कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ से आपके फ़ी Payment पे कोई दिक्कत नहीं पड़ेगी। उसके बाद एक और कन्फ्यूज़न आता है कि सर अगर मैं लेट से मैं संस्कृति University चूज़ करता हूँ और उसमें बीटेक यहाँ पर ऐड कर देता हूँ। क्या इससे कोई फ़र्क पड़ेगा? फ़र्क कुछ नहीं पड़ेगा इससे, इससे कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन दिक्कत यही है कि आपको फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स में आप एग्जाम देते होते तो भी आप ना इसके लिए एलिजिबल हो गए। यहाँ पर बस फालतू के लिए ऐड हो गया बस, ठीक है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। आप इवन की ऐड कर सकते हो यहाँ पर, ठीक। तो ये चीज़ है, इससे फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। लेकिन वही है कि आप इसके लिए एलिजिबल ही नहीं होंगे, आप इसमें एडमिशन ही नहीं ले पाओगे क्योंकि आपको पीसीएम में देना पड़ेगा, ठीक है। तो ये चीज़ है, अगर हाँ पीसीएम दे पा रहे हो, डोमेन में पीसीएम ले रहे हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ से मैं रिमूव कर दूंगा। उसके बाद मैं डीयू के ही और भी University और भी कोर्सेज को ऐड करूँगा। सोशल वर्क हो गया, उसके बाद और कौन सा मिल रहा है, सोशलॉजी, चलो ये भी हो गया। उसके बाद मैं थोड़ा हिस्ट्री भी ले लेता हूँ। हिस्ट्री कहाँ है, ये भी ये कहाँ है हिस्ट्री, हिस्ट्री तो मिल ही नहीं रहा है। पंजाबी हो गया, Persian, French, Germany, political science, ये प्रोग्राम, अच्छा नीचे में होगा, ये रहा हिस्ट्री, मैं इसको ऐड कर लेता हूँ। के बाद फ़ाइन आर्ट में मुझे बहुत इंटरेस्ट है तो मैं उसको ऐड कर लूँगा। स्पेनिश मुझे बहुत अच्छा लगता है, मैं उसको करूँगा। फिर उसके बाद हिंदी पत, पत्रकारिता जो है उसको ऐड करूँगा। और उसके अकॉर्डिंगली आप देखते चलो कि क्या चीज़ है। अगर आप आ, वैसे हिंदी पत्रकारिता को ऐड करोगे ना तो इससे होगा क्या कि आपको फिर उसकी एलिजिबिलिटी क्या है कि आपका हिंदी एक पेपर होना चाहिए और फिर एनी थ्री फ्रॉम सेक्शन टू या फिर सेक्शन थ्री आपको ये लेना है। मतलब सेक्शन टू से आप तीन को ले सकते हो। अगर मैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करूँ, यहाँ पर क्लिक करूँगा, देखो कि इसका कॉम्बिनेशन क्या है हिंदी पत्रकारिता में आपको एडमिशन के लिए कि आपको लिस्ट ए में से हिंदी हिंदी एज ए सब्जेक्ट लेना चाहिए, any two subject from list B one और any one subject from either list B one और बी टू। ये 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 चीज़ें क्लियर है कि मतलब तीन डोमेन आपको लेना है इसके साथ, ठीक है। या फिर और का यहाँ पे दिया हुआ कि हिंदी आप ले लो और जनरल टेस्ट दे दो, इससे आप हिंदी पत्रकारिता के लिए एलिजिबल हो जाते हो, तो इसमें कोई दिक्कत आपको नहीं होगी, राइट। लेकिन वही अगर मैंने अभी जो ऐड किया स्पेनिश, तो भाई मुझे स्पेनिश का एग्जाम देना पड़ेगा, अदरवाइज मुझे यहाँ पर ऐड करने का कोई फ़ायदा ही नहीं है, ठीक है। लेकिन इससे कोई मुझे फ़र्क नहीं पड़ रहा है, मैं इवन ऐड करके भी चल सकता हूँ। उसके बाद ऐसे ही आपको अलग अलग कोर्सेज को ऐड करना है अपने हिसाब से और उसके एलिजिबिलिटी को भी देख लेना पड़ेगा मुझे कि क्या मैं उसके डोमेन को एग्जाम मतलब डोमेन का एग्जामिनेशन दे पा रहा हूँ या नहीं, ठीक है। उसके बाद मैं दूसरे University को ऐड करता हूँ। ऐसे ही आप ना सारे University के कोर्सेज को ऐड कर लेना। उसमें फिर मैं विश्व भारती पे आता हूँ, उसमें मैं ज्योग्राफी को ऐड कर ले रहा हूँ। उसके बाद हिस ज्योग्राफी के बाद हिस्ट्री हो गया, उसके बाद ancient Indian history culture and archaeology हो गया। उसके बाद मैं चला जाता हूँ जे एन यू में, हाँ।
यादें भी ताज़ा हो जाएंगी जब जवाहरलाल नेहरू University की, ठीक है। पर्शियन में, कोरियन में मैं ऐड कर लेता हूँ, रशियन वाला ऐड कर लेता हूँ, जर्मन ऐड कर लेता हूँ। अगर वापस मैं जर्मन सेलेक्ट करने जाऊँगा तो यहाँ पर लिख देगा ये अब ऑलरेडी सेलेक्टेड, ठीक है। तो ये चीज़ है, इस हिसाब से आप चीज़ों को करोगे, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता आप कितने कोर्सेज को ऐड कर पा रहे हो। बैठ के ना सारे कोर्सेज को कर लेना जो भी आपको सही लगे और जिसमें भी आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो, ठीक है, या आपके मन में है कि इसमें मैं लूँ या ना लूँ, तो आप कर ही देना ऐसी स्थिति में, ठीक है। तो बैठ के आप सारे कोर्सेज को ऐड कर लेना, जो भी आपको यहाँ पे आठ दस कोर्सेज को मैंने कर दिया है, बाकी आप सारी चीज़ों को कर लेना, राइट। उसके बाद हम लोग इसे यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको प्रीव्यू दिख जाएगा कि इन सारे कोर्सेज को आपने किया है। उसके बाद यहाँ पर आप प्रोसीड कर सकते हो नेक्स्ट सेक्शन में। अगर आपको अपडेट करना है आप अपडेट भी कर सकते हो। अब देखो, अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़, यहाँ पर आपको टेस्ट पेपर सेलेक्ट करना है कि कौन कौन सब्जेक्ट का आप एग्जामिनेशन दोगे। सब्जेक्ट वन में यहाँ पर आपको लैंग्वेज चूज़ करना है, तो यहाँ पर आपके सारे लैंग्वेज पेपर हैं, तो मैं यहाँ पर चूज़ करता हूँ कि इंग्लिश लैंग्वेज में एग्जाम देना है, और क्योंकि मैंने हिंदी पत्रकारिता भी सेलेक्ट किया हुआ है तो मुझे हिंदी भी देना पड़ेगा। हिंदी में दे देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं। अगर आप नहीं देना चाहते हो तो यहाँ पर आप उसको नॉट एप्लीकेबल लिख के भी काम चला सकते हो, ठीक है। लेकिन अगर आप सेलेक्ट नहीं करना चाहते हो तो उसके जगह पे डोमेन सब्जेक्ट सेलेक्ट करोगे ना कोई। तो मेरा डोमेन क्या था कि मैं ना पॉलिटिकल साइंस दे रहा था, पॉलिटिकल साइंस था मेरा एक, उसके बाद मेरा था हिस्ट्री। अच्छा, एक चीज़ और बता दूं आपको कि डीयू का क्राइटेरिया क्या है। डीयू का क्राइटेरिया यह कहता है कि आप जिस भी डोमेन को चूज कर रहे हो वो डोमेन आपके क्लास ट्वेल्थ में होना चाहिए। जैसे मैंने पढ़ाई करी है पॉलिटिकल साइंस, हिस्ट्री और ज्योग्राफी से, तो वही डोमेन मैं ले सकता हूँ, वही डोमेन मैं ले सकता हूँ यहाँ पर एग्जामिनेशन में, ठीक है। अगर मेरे पास पॉलिटिकल साइंस, हिस्ट्री और ज्योग्राफी था तो मैं साइकोलॉजी लेकर, साइकोलॉजी का डोमेन का एग्जाम देकर साइकोलॉजी ऑप्ट नहीं कर सकता हूँ, मुझे एग्जामिनेशन देना पड़ेगा फिजिक्स, पॉलिटिकल साइंस, हिस्ट्री और ज्योग्राफी में। ध्यान समझ रहे हो चीज़ों को। मेरे पास क्लास ट्वेल्थ में क्या था, क्लास ट्वेल्थ में मेरे पास क्या था, पोल साइंस, ज्योग्राफी और हिस्ट्री, ठीक है। और उसके बाद इंग्लिश भी था और फिजिकल एजुकेशन भी था। ये मेरे पांच सब्जेक्ट थे, ठीक है। तो डीयू ये कहता है कि जब आप सीयूईटी का एग्जामिनेशन दोगे तो आपके पास वही सब डोमेन होने चाहिए। ऐसा नहीं कि आप सीयूईटी के एग्जामिनेशन में साइकोलॉजी और लेट्स से कि पेंटिंग और म्यूजिक, इन सब का एग्जामिनेशन दे के आप चाहोगे कि डीयू में एडमिशन ले जाए, ये पॉसिबल नहीं है। आपको डीयू में एडमिशन के लिए वही सब्जेक्ट ऑप्ट करने जो आपने पढ़ा हो। तो लैंग्वेज के लिए इंग्लिश और डोमेन के लिए क्या करूंगा मैं, पोल साइंस, ज्योग्राफी, हिस्ट्री चूज़ करूँगा। लेट से मैं फिजिकल एजुकेशन को भी एज ए डोमेन रख सकता हूँ, फिजिकल एजुकेशन, ठीक है। ये चीज़ समझ में आई चीज़ें। तो ड्यू का क्राइटेरिया इस प्रकार से है। हाँ, ये ज़रूर है कि आप इन सब्जेक्ट में एग्जामिनेशन दो और उसके बाद फिर एडमिशन ले लो किसी और सब्जेक्ट में, दैट इज़ पॉसिबल, बट आपको एग्जामिनेशन इसी में देना पड़ेगा। ये केवल डीयू के साथ है। बाकी University के अपने अपने क्राइटेरिया। बाकी University जैसे मैं बीएचयू की बात करूँ, वो तो डोमेन की बात ही नहीं कर रहे हैं, वो केवल बात कर रहे हैं कि आपका एक लैंग्वेज होना चाहिए, कोई भी एक लैंग्वेज, हिंदी इंग्लिश कोई दिक्कत नहीं है, ज़रूरी नहीं कि आपने ट्वेल्थ में पढ़ाई करी है कि नहीं करी, और साथ में साथ आपको जनरल टेस्ट का एग्जामिनेशन देना है, दैट्स इट। तो ये सारी चीज़ें इस तरीके से आपको सेलेक्ट करना है। तो हिस्ट्री मैंने सेलेक्ट करा, उसके बाद मैं ज्योग्राफी सेलेक्ट कर लेता हूँ, ज्योग्राफी था मेरा, ठीक है, ये चीज़ है। आ, उसके बाद एक और डोमेन मैं देना चाहता हूँ, फिजिकल एजुकेशन या फिर लीगल स्टडी, जो भी आप देना चाहो, जो भी आपके सब्जेक्ट हैं, जो भी आपके कॉम्बिनेशन है, उसके हिसाब से आप चीज़ों को करोगे। फिजिकल एजुकेशन, ये सारी चीज़ें। बाकी और मुझे नहीं देना है। एक मैंने लैंग्वेज ले लिया है और तीन चार डोमेन है वो मैंने ले लिया, और एक मैं जनरल टेस्ट ले लेता हूँ, वो इंपॉर्टेंट है। जनरल टेस्ट के लिए मैं प्रिस्क्राइब करूँगा कि आप जनरल टेस्ट ज़रूर दो, क्योंकि इससे आपके द्वार ओपन हो जाते हैं दूसरे यूनिवर्सिटीज़ के लिए, ठीक है। जैसे बी एच यू हो गया और बाकी सारे जो यूनिवर्सिटीज़ हैं वो ये डिमांड करते हैं कि जनरल टेस्ट आपके पास होना चाहिए, ठीक है। और इवन के डी यू में भी कई कोर्सेज में ही है, आपको ना ज़रूरी है कि आप उसके क्राइटेरिया को ज़रूर पढ़ो। जब आप CUET समर्थ की वेबसाइट पे जाते हो, यहाँ पे देखो समर्थ की वेबसाइट पे आओगे तो आपको University वाला एक ऑप्शन मिलेगा। University पे जब आप क्लिक करोगे ना तो यहाँ पर सारे University खुल जाएंगे। लेट से मैं दिल्ली University को ओपन करता हूँ, तो दिल्ली University में कई सारे कोर्सेज में आप देखोगे कि they demand general test. Let से मैं यहाँ पर आपको दिखाता हूँ, इवन कि बीए में भी, बीए के जर्नलिज्म की जहाँ तक बात करूँ तो देखो क्या लिखा हुआ है, English plus any three from section two या फिर सेक्शन थ्री। अगर आप चाहते हो तो इंग्लिश और जीटी देकर भी आप जर्नलिज्म में एडमिशन ले सकते हो। जरूरी नहीं इस बार कि आपको डोमेन सब्जेक्ट देना है, समझ आ रहे हैं? तो हर एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर देखो फिलोसफी अगर आपको चाहिए तो फिर आपको यहाँ पर एक लैंग्वेज और तीन डोमेन लेने पड़ेंगे। तो ये हर एक सब्जेक्ट के अलग अलग क्राइटेरिया है। जर्मन आपको पढ़ना है अगर फॉरेन लैंग्वेज में तो आप क्या कर सकते हो, जर्मन लैंग्वेज में आपको जर्मन चूज करना पड़ेगा और फिर एनी थ्री फ्रॉम सेक्शन टू या फिर एनी, ये फिर ये कॉम्बिनेशन है, मतलब जर्मन प्लस एनी थ्री, या फिर आप सेक्शन वन से कोई भी एक लैंग्वेज और any three from section two, मतलब कि लैंग्वेज में कोई भी एक लैंग्वेज ले लो और कोई भी सेक्शन टू से तीन आपके डोमेन होने चाहिए। तो ये सारी चीज़ें, तो इस तरीके से आपको करना है। बाकी सेवन एट नाइन टेन अगर आप ब्लैंक भी छोड़ना चाहते हो छोड़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। और एक चीज़ और बता दूं, कई सारे बच्चे इस चीज़ के लिए भी कंफ्यूज रहते हैं कि सर इतना मैंने सेलेक्ट कर लिया है, सबके लिए एग्जामिनेशन क्या हो कि मैं एग्जामिनेशन तक तैयार ना कर पाऊँ, तो क्या ज़रूरी है एग्जाम देना? देखो ऐसा है कि मतलब आप एग्जामिनेशन यहाँ पर भर दोगे ना तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है।
आप एग्ज़ाम ना देने भी जाओ तो उसके हिसाब से रिजल्ट आपको मिलेंगे। लेकिन प्रिस्क्राइब यही किया जाता है कि आप एग्जामिनेशन दे देना, यहाँ पर भर दो जिस चीज़ के लिए आप श्योर नहीं हो। एग्जामिनेशन तक अगर आपकी तैयारी हो पाई, जैसे जनरल टेस्ट की बात करूँ तो बहुत सारे बच्चे अभी इस चीज़ के लिए संशय में हैं कि जनरल टेस्ट भरो या ना भरो। आप भर दो, ठीक है। एग्जामिनेशन का जब टाइम आएगा ना, तब तक देखना अगर आपकी तैयारी बढ़िया हो पाई है तो एग्जामिनेशन में बैठ जाना, एग्जामिनेशन में बैठ जाना, ज़रूर बैठ जाना। अब अगर बैठ जाते हो तो उससे आपका फ़ायदा मिल जाएगा कि देखेंगे कि अगर अच्छा स्कोर आ गया तो ठीक है, नहीं अच्छा स्कोर आया जनरल टेस्ट में तो क्या ही दिक्कत है, डीयू हमारे उस स्कोर को कंसिडर ही नहीं करेगा। डीयू केवल हमारे लैंग्वेज और डोमेन के स्कोर को देखेगा, वो जनरल टेस्ट के स्कोर को नहीं देखने वाला है। समझ में आ गई चीज़ें? तो ये इस तरीके से काम करता है। तो अगर आप जनरल टेस्ट यहाँ पे ऑप्ट कर भी लेते हो तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, आप तैयारी करो, बैठो और एग्जामिनेशन दे भी देना, लेकिन अगर उसमें स्कोर नहीं भी आया तो भी क्या गम है, डीयू उसको देखने नहीं वाला है। बाकी University जिसमें डीयू जनरल टेस्ट जरूरी होता है वो देखेंगे केवल। तो इस तरीके से ये पूरा है। उसके बाद मीडियम की जहाँ तक बात करूँ, अब आपको मीडियम सेलेक्ट करना है कि पॉलिटिकल साइंस का एग्जामिनेशन आप किस में देना चाहते हो, इंग्लिश, हिंदी या उर्दू। क्योंकि मैंने बिहार सेलेक्ट किया है तो मेरे पास ये सारे ऑप्शन अवेलेबल है। अगर आप दूसरे स्टेट को सेलेक्ट करोगे जैसे बंगाल वगैरह, आसाम, तो वहाँ पर आपको बंगाली भी दिखे। तो देखो यहाँ पर मैं आपको, जो भी बच्चे हैं तो यहाँ पर मैं आपको प्रिस्क्राइब करूँगा कि आप हिंदी सेलेक्ट करो या फिर अपना लोकल लैंग्वेज सेलेक्ट करो, क्योंकि इंग्लिश में एनी हाउ क्वेश्चन आने ही वाले हैं। अगर आप केवल यहाँ पर इंग्लिश सेलेक्ट कर देते हो, इंग्लिश सेलेक्ट करते हो तो आपका क्वेश्चन ना, आपका क्वेश्चन केवल केवल इंग्लिश में आएगा। लेकिन अगर आप यहाँ पर हिंदी सेलेक्ट करते हो, हिंदी या कोई भी अदर लैंग्वेज, तो आपका, अगर आप देखो इंग्लिश, अगर आप यहाँ पे मीडियम सेलेक्ट कर लेते हो, मीडियम इंग्लिश सेलेक्ट कर दो तो एग्जाम में केवल इंग्लिश में आएगा। अगर आप यहाँ पे मीडियम हिंदी सेलेक्ट करते हो तो एग्जामिनेशन आपका इंग्लिश प्लस हिंदी दोनों में आएगा। मतलब यहाँ पे ऑप्शन देगा चेंज करने का। तो बहुत सारे बच्चों ने पिछले साल ये गलती करी थी, तो इसको आप मत करना। आप हिंदी चूज कर लो या कोई और लैंग्वेज चूज कर लो, इससे इंग्लिश और हिंदी दोनों आएंगे, या जो भी लैंग्वेज है उसको आप, तो इंग्लिश तो हमेशा आएगा ही, वो लैंग्वेज आप चूज करोगे तो उसमें आप चेंज भी कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे हिंदी सेलेक्ट कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो इस तरीके से आप भर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर एक डिक्लेरेशन है, उसको आप क्लिक करोगे एंड सेव कर दोगे। फिर आपसे पूछा जाएगा कि क्या आपने भरा है, उसको आप रिव्यू कर लीजिए एक बार। अच्छा, यहाँ पर देखो, यहाँ पर ये आगे बढ़ने नहीं दे रहा है क्योंकि मैंने सेवन एट नाइन टेन को नहीं बढ़ा है। तो यहाँ पर अगर आपको ब्लैंक रहना है तो आप सबसे नीचे आओगे, नॉट एप्लीकेबल पे क्लिक करोगे, नॉट एप्लीकेबल पे क्लिक करोगे, नॉट एप्लीकेबल पे क्लिक करोगे।
एंड अगेन नॉट एप्लीकेबल पे क्लिक करोगे, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पे सेव कर सकते हो, यहाँ पर सेव करोगे आप, यहाँ पर आपको सारी चीज़ें दिख जाएंगी एक बार और। अगर आप फिर से अपडेट करना चाहते हो you can click on this option update test paper, या फिर अगर आप प्रोसीड करोगे। अब यहाँ पर डॉक्यूमेंट अपलोड करना है। डॉक्यूमेंट में क्या अपलोड करना है, सबसे पहले आपको कैंडिडेट का फोटोग्राफ, ठीक है। फोटोग्राफ के लिए यहाँ पर दिया गया है कि 10 से 200 के बी के बीच में होना चाहिए, तो मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ, मेरे पास पहले से फोटोग्राफ है, ठीक है। इमेज करके मैंने था सेलेक्ट कर रखा था, यहाँ पर मैं अपलोड कर देता हूँ। ये देखो फोटोग्राफ कितना अच्छा है। यहाँ पे सिग्नेचर को मैं सही से सेलेक्ट करता हूँ, कोई एक इमेज लेता हूँ, CUET, देखो स्टार्ट अपलोड करना है, ये देखो सिग्नेचर अपलोड हो गया। अब देखो category का सर्टिफिकेट मेरे से पूछा जा रहा है क्योंकि मैं EWS हूँ। अगर मैं जनरल यहाँ पे सेलेक्ट करता हूँ तो मुझे कोई सर्टिफिकेट देने की ज़रूरत नहीं पड़ती थी, या अगर मैं OBC करता तो फिर यहाँ पे सर्टिफिकेट देना पड़ता है। यहाँ पे EWS का सर्टिफिकेट यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा मुझे, ठीक है। यहाँ पे EWS का सर्टिफिकेट है, यहाँ पर मैं अपलोड कर देता हूँ, ये अपलोड हो गया, ठीक है। अगर आप देखना चाहो तो इस पर क्लिक करोगे तो वो चीज़ शो हो जाएगी आपको। अब हम लोग जाते हैं प्रोसीड टू प्रीव्यू सेक्शन पे। अब देखो ये पूरा आपका जो भरा गया है फॉर्म वो यहाँ पर आपको शो हो रहा होगा। अगर आप कहीं पर भी कुछ भी चीज़ एडिट करना चाहते हो आप यहाँ पर एडिट कर सकते हो। यहाँ पर एक पेंसिल का सिंबल है, ठीक है, आप यहाँ पर अपडेट कर सकते हो इस पर क्लिक करके, ठीक है। इस तरीके से आप भरोगे एंड यहाँ पर आप व्यू कर सकते हो कैंडिडेट का फोटोग्राफ, ठीक है, सिग्नेचर, सभी चीज़ को वेरीफाई करोगे। एंड अब देखो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, फ़ी डिटेल्स, कितना फ़ी है। मैंने छः सब्जेक्ट चूज़ किया था, कैसे, चार डोमेन था, एक लैंग्वेज था और एक जनरल टेस्ट था। अब क्योंकि मैं EWS से बिलोंग करता हूँ तो चौदह सौ रुपये मुझे पे करने होंगे, ठीक। अब देखो यहाँ पर अब पर्टिकुलर्स दिखा हुआ है कि यहाँ पर मैं सारी चीज़ों को वेरीफाई कर लूँगा कि मेरे सारे जो डिटेल्स हैं वो सही हैं या नहीं है, ठीक है। तो क्लिक करूँगा, क्लिक करूँगा एंड प्रोसीड टू Payment पे जाऊँगा। प्रोसीड टू Payment में अब यहाँ पर मेरे साथ ईमेल आईडी पर OTP एक गया होगा, तो ईमेल आईडी के OTP को मैं यहाँ पर दूंगा। उससे पहले ईमेल आईडी पहले आपको यहाँ पर फिल करना है, ठीक है। उसके बाद सिक्योरिटी क्वेश्चन मेरे से पूछा जाएगा टू सेवन। उसके बाद देखो ईमेल आईडी का एक OTP पूछा जाएगा, ठीक है। हम्म, OTP आ गया है तो OTP को हम लोग यहाँ पर पुट कर देते हैं, ठीक है। सिक्योरिटी पिन देना है, वो हम लोग भर दिया हम लोगों ने। उसके बाद वेरीफाई करेंगे, उसके बाद यहाँ पर आएगा कंटिन्यू Application Form, ये सारी चीज़ें फिर से ओपन होगी। Proceed to next section, proceed to next section. कहीं पर भी अगर जब तक आपने Payment नहीं किया तब तक आप अपडेट कर सकते हो, ठीक है, दिक्कत नहीं है।
ठीक है, अगर मुझे कहीं पर भी लगता है कि मैंने गलत फिल कर दिया है तो आप यहाँ पर अपडेट कर सकते हो, अदरवाइज़ हम लोग अब आगे बढ़ते चलेंगे, बढ़ते चलेंगे, बढ़ते चलेंगे और बढ़ने के बाद फिर से वही चीज़ें आएंगी। यहाँ पर सबको मैं सिलेक्ट करूँगा, मेरी सारी चीज़ें, सारी जो जानकारियाँ हैं वो सही हैं। उसके बाद मैं यहाँ पर प्रोसीड टू Payment करूँगा और जैसे ही प्रोसीड टू Payment करूँगा यहाँ पर चीज़ें खुल जाएंगी कि आपको कितना Payment करना है, आप जहाँ से Payment करना चाहो, S B I, Canara, I C I bank या पेटीएम। और आपको बता दूं कि अब ऐसा मत समझना कि सर मेरे पास ना बैंक ऑफ बड़ौदा का A T M card available है तो वो तो यहाँ पे दिखाई नहीं रहा है, ऐसा नहीं होता। ये सब Payment गेटवे हैं, आप किसी पे भी क्लिक करो, चाहे वो एस बी आई पे क्लिक करो, कैनरा, आई सी आई सी आई, पेटीएम, कहीं पे भी क्लिक करो तो आप किसी भी चीज़ को यूज़ कर सकते हो। Credit card, debit card, U P I, कुछ भी चीज़ को आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है, और किसी बैंक का हो, डजेंट मैटर। तो ये चीज़ है। इसके बाद यहाँ पर Payment कर लोगे और उसके बाद ये आपका फाइनल सबमिट हो जाए, ठीक है। लेट से मैं यहाँ पर लॉग आउट कर देता हूँ। अब देखो, अब ऐसी कई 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 बार ऐसा होता है कि आप ना फॉर्म को एक दो डिटेल्स आपने भर दी, उसके बाद आपका इंटरनेट कनेक्शन चल गया या फिर आप दोबारा भरना चाहते हो तो आप जब दोबारा इस वेबसाइट पे आओगे तो अब आप साइन इन करोगे। साइन इन में जो भी एप्लीकेशन नंबर आपका था, मतलब आपके मेल में भी गया होगा, आपको मोबाइल पे मैसेज भी आया होगा, आपने वहाँ पे देखा भी था, तो Application Form दे के, एप्लीकेशन नंबर देकर आप उस चीज़ को दोबारा लॉग इन कर सकते हो। और आपको मैंने बताया था Password को आप बहुत अच्छे तरीके से याद रखोगे, सिक्योरिटी पिन दोगे एंड यहाँ पर लॉगिन करोगे तो आपको पता चलेगा कि आप कहाँ पर रुके हुए थे। आप रुके हुए थे एग्जामिनेशन फ़ी Payment. तो ये सारी चीज़ें हैं, ये सारा प्रोसेस है, इसको आप फिल करके आप अपने CUET का फॉर्म को भर सकते हैं। लेकिन लास्ट में मैं आपको ये चीज़ ज़रूर कहूँगा कि आ, पहले सारे जो University के डिटेल्स हैं उसको आप पढ़ लीजिए, उनके क्या क्या रिक्वायरमेंट्स है उसको आप अच्छे तरीके से समझ लीजिए, उसके बाद अपना लिस्ट तैयार कर लीजिए कि आपको कौन कौन से डोमेन देने हैं, कौन कौन से कोर्स के लिए अप्लाई करना है और उसके बाद ही अप्लाई आप करिएगा, राइट। क्योंकि फिर आपके मन में टेंशन बना रहेगा कि आप गलत भर दिया आपने, तो फिर जब करेक्शन का डेट आएगा तो उस समय आप वेट करते रहोगे, तो वो चीज़ मत रखना, पहले से ही सारी चीज़ें तैयार करो उसके बाद भरो और जल्दबाजी नहीं करिएगा। बाकी आपको बता दूं कि तैयारी कैसे करनी है इन सब के ऊपर जो Blade Learner K12 है काफ़ी एक्सटेंसिवली काम कर रहे हैं हम लोग, MCQ सीरीज़ को कंटिन्यू कर रहे हैं और भी बहुत सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। हम लोग Humanities के लिए जो सारी चीज़ें हैं, सारा जो कंटेंट है वो प्रोवाइड कर रहे हैं और आप हम पर रिलाई कर सकते हो सारे इंफॉर्मेशन के लिए, सारे जो इम्पोर्टेंट MCQ सीरीज़ हैं, सारे जो इम्पोर्टेंट मटेरियल्स हैं उन सब के लिए। और आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब एंड शेयर भी कर सकते हो। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना बहुत ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए और कोई भी डाउट हो तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए नंबर पे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं या फिर कमेंट सेक्शन में अपने डाउट को लिख सकते हैं। ठीक है, okay, thank you so much, bye bye.